फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको रिवर्सिवल स्विच से मेल लाइन और जर्नेटर के कनेक्शन बताएंगे कि हम इसके ओपर जर्नेटर और मेल लाइन कैसे चला सकते हैं तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब कर लीजे क्योंकि हमारे चैनल पर इसी प्रकार के वीडियो आते रहते हैं तो दोस्तो बिन टाइम बेस्ट किये हुए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो जे रिवर्सिवल फारवर स्विच है तो इसको हम सबसे पहले खोल लेते हैं तो इसको दोस्तो सबसे पहले हमने जो इसके जैंपर डाले हुए हैं उसको खोल लेना है इसको अशी तरह से सोल्डरिंग किया हुआ है तो दोस्तो हमारे चेंज ओबर में तीन पॉइंट है एक, दो और तीन तो तीन में ऐसे दोस्तो हमने जो एक बाला पॉइंट है उसको शोड देना है जा सामने बाला जा इस सामने बाले को शोड देना है जा इस सामने बाले को शोड देना है क्योंकि हमारे जो face neutral है उसकी दो wire होती है जनरेटर की दो wire होती है इसलिए तीनु में ऐसे एक पट्टी को शोड़ देना है तो दोस्तो जह हमारे बास black wire है और red wire है इसको हम face और neutral के लिए इस्तमाल करेंगे तो सबसे पहले दोस्तो हमने इसको जहां पर लगा लेना है एक face wire को और इसको अशी तरह से tight कर देना है और दूसरी side पर दोस्तो जहां पर हमने जो neutral wire है हमारी उसको लगा लेना है और इसको भी अशी तरह से tight कर देना है अब दोस्तो जो हमारा generator है उसकी जो wire है जे green wire और blue wire इसको हम इस्तमाल करेंगे face और neutral के लिए generator की face और neutral इसको हम इस side में लगाएंगे और इसको अशी तरह से tight कर देंगे अब generator की दूसरी wire को लेंगे इसको भी अशी तरह से tight कर देना है अब दोस्तो जो हमारी lamp है जे इसकी जो हमारी output है जर्नेटर और line की main line है जो हमारी उसको हम इसके center में सामने सामने लगा देंगे बीचो बीच और इसको अशी तरह से tight कर देना है अब इसकी दूसरी wire को भी लेंगे और इसके सामने लगा देंगे और इसको भी हमने अच्छी तरह से tight कर देना है तो दोस्तो अब हम इसको supply देते हैं तो दोस्तो हमारे connection हो च्ञशन हो च्छे हैं और हमने supply दे दी है और जैसे हम इसको इस तरफ करेंगे तो हमारा generator चलना शिरूह हो जाएगा और जब इसको अब center में करेंगे तो जी हमारी light बंद हो जाएगी तो इस तरफ करेंगे तो हमारी मेंन लाइन चलना शुरू हो जाएगी तो जे वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर लिखें और वीडियो को ज़द स्यादा लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद